सुबह होती है, शाम होती है, गुर्बत की जिंदगी यूं ही तमाम होती है। किसने सोचा होगा कि जिस खिलाड़ी को, जिस लड़के को मैं स्कूटर पर लेके जा रहा हूं और रोज उससे प्रैक्टिस करवाता हूं, वो ये सपने देखता है कि एक दिन बड़ा होकर पाकिस्तान के लिए क्रिकेट खेलेगा। जिनके पास खाने को भी वांदे पड़े हुए थे, मतलब इतने पैसे नहीं थे कि अपने बेटे को भी खिला सके, इसी वजह से खुद का भूख जो है मार कर अपने बेटे को एक टाइम का खाना खिलाया करता था वो बाप जो आज सबसे ज्यादा फख्र महसूस कर रहा होगा, गर्व महसूस कर रहा होगा, क्योंकि उनका जीना सफल हुआ, क्योंकि उनका संघर्ष सफल हुआ है आज। Babar Azam, ये कहानी है Babar Azam की और उनके फादर आजम सिद्दीकी की, जिन्हें स्किन एलर्जी था, धूप में निकलते थे तो बड़ी परेशानी होती थी, डॉक्टरों ने धूप में निकलने से मना कर दिया था, लेकिन जिद थी कि अपने बेटे को क्रिकेटर बनाना है। और आज आजम सिद्दीकी की वो जिद और वो जो सपना उन्होंने देखा था वो पूरा हो गया है। Babar Azam को Sitara-e-Imtiaz मिला है, सबसे कम उम्र के खिलाड़ी बने हैं जिन्हें पाकिस्तान के इस थर्ड हाईएस्ट सिविलियन अवार्ड से नवाजा गया है। हर माँ बाप की ख्वाहिश होती है कि वो अपने बेटे के नाम की वजह से पहचाना जाए। शायद आजम सिद्दीकी का ये जिंदगी जो है ना अब सफल हो चुका है, क्योंकि आज जब भी वो मोहल्ले में कहीं निकलते होंगे तो लोग कहते होंगे देखो वो Babar Azam के फादर जा रहे हैं। उनकी माँ को भी लोग यही बात कहते होंगे कि वो देखो Babar Azam की माँ जा रही है। और अगर, अगर आप Babar Azam के फैन हैं तो शायद आपके लिए भी 23 मार्च का ये दिन बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत होना चाहिए, क्योंकि आपके फेवरेट क्रिकेटर को वो अवार्ड मिला है जिसके लिए वो डिजर्व करते थे। किसी भी कंट्री का अगर highest civilian award, third highest civilian award मिलता है तो उनके लिए, अ, बहुत बड़ी बात होती है और इससे ज़्यादा क्या ही चाहिए किसी भी खिलाड़ी को। आपको बता दें कि Babar Azam इस समय हाईएस्ट, अ, रैंक, रैंकिंग में हाईएस्ट नंबर पे है, वनडे में नंबर 1 पे काबिज है, जबकि, अ, टेस्ट क्रिकेट में भी टॉप 5 में है, टी ट्वेंटी में भी टॉप 5 में है। पिछले साल उन्हें high, uh, ODI cricketer of the year का अवार्ड मिला था, ICC cricketer of the year का अवार्ड मिला था और इसी तरीके से नाम करते रहिए। और क्या कहेंगे, मतलब बधाई हो, बधाई, धन्यवाद।